नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। यूएई में खेले जा रहे इंडियन प्रीमियर लीग का तेरहवां सीजन अब अपने अंतिम चरण में पहुंच चुका है। छप्पन लीग मैचों के बाद अब बारी है प्लेऑफ की जंग की, जहां चार टीमें आईपीएल की इस ट्रॉफी को अपने नाम करने के लिए पूरा जोर लगाते हुए नजर आएंगी। मुंबई इंडियंस के खिलाफ धमाकेदार जीत दर्ज करने के बाद सनराइजर्स हैदराबाद वो चौथी टीम बन गई जिसने प्लेऑफ में अपना स्थान पक्का कर लिया। चार बार की चैंपियन मुंबई इंडियंस जहां सर्वाधिक मुकाबले जीतकर 18 पॉइंट्स के साथ टॉप पर रही, वहीं दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने भी 16 अंकों के साथ दूसरे स्थान पर जगह बनाई। इनके अलावा आखिरी मुकाबले में मुंबई को हराकर सनराइजर्स हैदराबाद ने अच्छे रन रेट की बदौलत तीसरे और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर चौथे स्थान पर रही। पॉइंट्स टेबल में नंबर एक और दो पर रहने वाली मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स के बीच IPL 2020 का पहला क्वालिफायर मैच खेला जाएगा। दोनों टीमों के बीच ये मुकाबला गुरुवार 5 नवंबर को Dubai International Cricket Stadium में खेला जाएगा। टॉप टू पोजीशन पर रहने का फायदा दिल्ली और मुंबई दोनों टीमों को मिलेगा और पहले क्वालिफायर में हारने के बावजूद दोनों टीमों के पास एक और मौका होगा। पहली क्वालिफायर में जीतने वाली टीम सीधे फाइनल पहुंच जाएगी, जबकि इस मैच में हार का सामना करने वाली दूसरी टीम को दूसरे क्वालिफायर में एलिमिनेटर जीतने वाली टीम के खिलाफ मुकाबला होगा। इस सीजन दो बार लीग मैचेस के दौरान मुंबई और दिल्ली की टीम के बीच आमना सामना हो चुका है। दोनों ही बार मुंबई ने दिल्ली को हराया भी है। पहले 11 अक्टूबर को अबूधाबी के मैदान पर दोनों टीमें भिड़ी थी, जिसमें मुंबई ने पांच विकेटों से जीत हासिल की थी। वहीं दूसरा मुकाबला जो 31 अक्टूबर को खेला गया था, जिसमें मुंबई ने दिल्ली को फिर हरा दिया था। इस मुकाबले में दिल्ली को नौ विकेटों से हार का सामना करना पड़ा था। Head to Head की बात करें तो अब तक दोनों टीमों के बीच 26 बार आईपीएल में मुकाबला हो चुका है, जिसमें मुंबई 14 बार और दिल्ली 12 बार मैच जीतने में कामयाब रही है। दिल्ली की टीम अभी तक एक बार भी आईपीएल का खिताब नहीं जीत पाई है। वहीं मुंबई पांचवी बार खिताब पर कब्जा करने के इरादे से मैदान में उतरेगी। दिल्ली की टीम 2012 और पिछले साल प्लेऑफ में हारकर बाहर हुई थी। इस बार दिल्ली क्वालिफायर खेलेगी, जिससे उनके मुकाबला मुंबई से होगा। ऐसे में पहला मैच हारने के बाद भी टीम के पास फाइनल में जाने का दूसरा मौका होगा। बेंगलोर को एलिमिनेटर में हैदराबाद के खिलाफ खेलना है, जहां जीत के बाद टीमें आगे बढ़ेंगी। दिल्ली ने अपने आखिरी मुकाबले में बैंगलोर पर शानदार जीत दर्ज की थी। वहीं मुंबई को अपने आखिरी मैच में हैदराबाद के हाथों 10 विकेटों से हार का सामना करना पड़ा था। दिल्ली की टीम पहली बार खिताब जीतने और मुंबई को हराकर सीधे फाइनल में जगह बनाने उतरेगी। वहीं मुंबई की नजर पांचवें खिताब पर होगी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।